अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे। तो आज मैं बहुत ही टेस्टी अंडा और गोभी आलू की सब्ज़ी बना करके तैयार करने वाले हैं। तो एक बार मेरे इस तरह बताए हुए तरीके से बना करके ज़रूर से देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लगने वाली है। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम लेंगे पाँच बॉयल किए हुए अंडे और दो से तीन आलू को बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं और दो फूलगोभी को कट करके रख लिए हैं। सारे हमारे धुले हुए हैं, आलूओं को भी हमने धुल के रख लिया और गोभियों को भी अच्छे से हम धुल करके रख लिए हैं और अंडों को बॉयल करके रख लेंगे। तो ये अंडे और गोभी के बहुत ही आसान तरीके से हम बना करके तैयार करने वाले हैं। तो चलिए अब हम गैस पे एक फ्राई पैन चढ़ाएंगे। गैस पे चढ़ा दिए हैं एक पैन, इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं। इसे अच्छे से हम हीट गर्म होने देंगे ताकि हमारा जो स्मेल तेल में रहता है वो चला जाए। अच्छे से गर्म होने देते हैं। ये तेल अच्छे से हमारा गर्म हो गया है, बल्कि एकदम धुएंधार गर्म हो गए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक, जिससे हम इसमें अंडे फ्राई करने वाले हैं ताकि हमारे अंडे जो है उड़े नहीं और अंडों में इस तरीके से हमें कट लगाते जाना है। तो सारे अंडे में हम कट लगा करके अंडों को अच्छे से हम फ्राई कर लेते हैं। अंडों में कट लगाना बहुत ही ज़रूरी है ताकि जो मसाले में जाएंगे वो मसाले अच्छे से इसमें जज्ब हो जाएंगे, तो अंडा भी हमारा अच्छे से टेस्टी बन करके तैयार होगा। अब अंडों को हम अच्छे से सुनहरा कलर दिला लेते हैं। आपको जितना पसंद हो उतना ही आप इसमें कलर लाइएगा। तो बस हमारे अंडे हो गए हैं फ्राई। अब इन अंडों को हम निकाल लेते हैं। इसी तेल में हम डाल देंगे आलू। आलूओं को अच्छा सा सुनहरा कलर आने तक हम इस आलूओं को फ्राई कर लेते हैं। अच्छे से फ्राई होने के बाद हम इसे निकाल लेंगे। तो आलू हमारे अच्छे से फ्राई हो गए हैं, एकदम अच्छा सा क्रिस्प फ्राई कर लिए हैं हम। तो बस इन आलूओं को हम निकाल लेते हैं। बहुत ही झटपट बन जाता है। इस तरीके से सारी चीज़ों को हम फ्राई करके निकालते जाएंगे। तो बचे हुए तेल में हम फिर से डाल देंगे गोभी। सारे गोभियों को हम डाल दिए हैं। अब हम इसमें अच्छे से इसको चला करके हम इसमें थोड़ा सा नमक और हल्दी भी ऐड करेंगे ताकि ये अच्छे से कलर आ जाए और नमक भी इसमें अच्छे से पेस जाए। तो बस थोड़े से हल्दी डालेंगे, एक चौथाई चम्मच, और थोड़े से नमक डालेंगे। इन इन्हें डाल करके अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। सॉफ्ट होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। इस तरीके से चलाते हुए फ्राई करते जाना है और बहुत ही झटपट ये सब्ज़ी बन करके तैयार हो जाती है। तो यहाँ पर हमारा गोभी भी अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो चलिए इसे अब हम रख देते हैं एक साइड पे। अब हम गैस पे चढ़ाएंगे एक कुकर। इस कुकर में हम डालेंगे रिफाइंड ऑयल। ये सब्ज़ी हम कुकर में बनाने वाले हैं। तो तेल इसमें हम दो बड़े चम्मच के करीब डालेंगे। तेल को गर्म होते ही हम इसमें डाल देंगे हाफ चमची जीरा। इसे अच्छे से क्रैकल होने देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे बिल्कुल बारीक चॉप किया हुआ प्याज। दो बड़े प्याज को हम बिल्कुल बारीक चॉप करके लिए हुए हैं, तो इसे डाल देंगे और इसको अच्छा सा हम सॉफ्ट होने तक पकने देते हैं प्याज़ों को।
ज़्यादा हम इसमें कलर नहीं दिलाना है, ना ही ज़्यादा डार्क करना है, ना ही ज़्यादा इसे हमें कच्चे रखना है। बीस साइज का हमें इसमें रखने हैं। तो उस तरफ हमारा प्याज फ्राई हो रहा है, तो अब हम इस तरफ एक टमाटर और लहसुन का पेस्ट बना करके रख लेते हैं। तो यह पेस्ट बन करके तैयार है, इसे रख लेते हैं एक साइड पे। अब हम लेंगे एक प्याली, इसमें हम कुछ ड्राई मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे डालेंगे एक चमची धनिया का पाउडर, हाफ चमची जीरा का पाउडर, हाफ चमची कसूरी लाल मिर्च पाउडर और हाफ चमची डालेंगे रेगुलर लाल मिर्च पाउडर और टेस्ट के हिसाब से डालेंगे नमक और हाफ चमची हम इसमें डालेंगे ब्लैक पेपर पाउडर। टेस्ट के हिसाब से हम इसमें डालेंगे हल्दी। हल्दी अच्छे से दीजिएगा, एक चमची के करीब अच्छा सा कलर आएगा। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, जिससे कि मसाले हमारे अच्छे से फूल जाएं। तो इनको अच्छे से हम मिक्स करके हम एक साइड पे रख देते हैं। तो यहाँ पर हमारा प्याज भी अच्छे से फ्राई हो गया है, ना ही ज़्यादा डार्क हुआ है, ना ही ज़्यादा कच्चे हैं। तो बस अब हम इसमें डाल देते हैं टमाटर और लहसुन का पेस्ट। इसे डाल करके हाई फ्लेम में हम इसको अच्छे से भूनेंगे। तो हम मिक्स कर लेते हैं और इसको अच्छे से हम भून लेते हैं। ये थोड़ा सा सौटे हो जाएगा, उसके बाद हम इसमें डाल देंगे जो टमाटर का पेस्ट के साथ हम बना के रखे थे ड्राई मसाले के पाउडर के पेस्ट, तो उसे हम डाल देंगे। मसाले अच्छे से हमारे फूल गए थे प्याली वाले, तो इसमें थोड़ा सा पानी हम धो धा करके और डाल देंगे और अच्छे से मसालों को हम ड्राई होने तक भून लेते हैं। मसालों को इतना भूनना है जिससे कि हमारा अच्छे से खुशबू आने लगे और तेल भी हमारा सरफेस पे आने लगे। इस तरीके से प्याज़ों को अच्छे से चूरते हुए भूनना है ताकि मसाले हमारे एकदम पेस्ट बन करके तैयार होंगे। तो मसाले अच्छे से हमारे भून गए हैं। अब हम इसमें जो फ्राई किए हुए आलू और गोभी थे उस सभी को डाल देंगे ताकि इसमें मसाले में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो सबसे पहले हम इसमें आलू डाल करके अच्छे से मसालों में मिक्स करके इसे थोड़ा सा हम भून लेते हैं दो तीन मिनट के लिए। बस ये अच्छे से भून जाएगा। उसके बाद हम इसमें जो गोभी फ्राई किए हुए हैं उसे भी डाल देते हैं। तो गोभी भी हमारे चले गए हैं। गोभी को हमें ज़्यादा भूनना नहीं है, इसलिए कि गोभी हमारे फ्राई किए हुए हैं, गोभी हल्का सॉफ्ट हो गया है और ज़्यादा भुनेंगे तो गोभी हमारा टूट भी सकता है। हल्के हल्के हाथों से हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है मसालों में। तो ये हमारे अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब अपने ज़रूरत के हिसाब से हम इसमें पानी डाल देंगे जितना हमें ग्रेवी रखना है। ग्रेवी को हम ज़्यादा नहीं ढीला करेंगे, हम गाढ़ा ही रखने वाले हैं। तो इस तरीके से हम एक गिलास के करीब इसमें पानी डाल देंगे और ये मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें जो बॉयल किए हुए अंडे को फ्राई करके रखे थे तो सारे अंडों को हम डाल देंगे। इस तरीके से एक बार कुकर में आप बॉयल अंडे, गोभी, आलू को बना करके देखिएगा, बहुत ही झटपट बन जाते हैं और बहुत ही टेस्टी आते लगते हैं। तो ये हमारे अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम कुकर का ढक्कन को बंद कर देंगे और भी एक सीटी हम इसमें आने देंगे। एक सीटी के बाद इसका गैस खुद से रिलीज होने देंगे और ये हमारा हो गया तैयार। देख सकते हैं कितना यम्मी और टेम्पटिंग लग रहा है। एकदम अच्छे से हमारे बन करके तैयार हो जाते हैं गोभी, आलू और अंडे की ग्रेवी वाली सब्जी। इसे आप रोटी, चावल किसी के साथ भी खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पर हम सर्व कर लिए हैं गोभी, आलू और अंडे की सब्ज़ी को। इसके ऊपर से हम थोड़ा सा डाल देंगे धनिया की पत्ती। धनिया की पत्ती तो सब्जियों की जान होती है, तो इस तरीके से हो तो ज़रूर से डालिएगा। और ये बहुत ही टेम्पटिंग वाला हमारा आलू अंडा की सब्ज़ी बन के तैयार है। तो इसे आप रोटी, चावल, पराठे किसी के साथ भी सर्व कीजिए, बहुत ही मज़े के लगते हैं। अगर मेरी रेसिपी आप लोगों को पसंद लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों और फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे, अल्लाह हाफिज़।